Welcome to Sharing Knowledge channel, this is Ayesha. पिछले वीडियो में मैंने ग्रेडेबल एंटोनिम्स एक्सप्लेन किया था IGNOU के BEGS 183 English course में, और इस वीडियो में जो है मैं उसी के आगे यूनिट 2 में ही synonyms एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। तो synonyms क्या है? Synonyms से भी आप सब फुली अवेयर होंगे, छोटे क्लासेस में आपने synonyms भी पढ़े होंगे। Synonyms जिन्हें कि हम हिंदी में कहते हैं पर्यायवाची शब्द। और synonyms ये या पर्यायवाची शब्द ये क्या होते हैं? ये वो वर्ड्स होते हैं जिनका मीनिंग्स क्या होता है, सिमिलर मीनिंग होता है, या हम कह लें नियरली द सेम मीनिंग होता है। तो यानी कि जो मीनिंग है वो नियरली या तकरीबन या लगभग सेम होता है, एक जैसा होता है या मिलता जुलता मीनिंग होता है, राइट। लेकिन मीनिंग जो है वो एग्जैक्टली सेम नहीं होता, यानी एग्जैक्ट मीनिंग या आइडेंटिकल मीनिंग जिसे हम कहें वो नहीं होता है। वो ना होकर के क्या होता है, मीनिंग तकरीबन या लगभग सेम होता है या मिलता जुलता होता है। जैसे कि हम वर्ड्स देखें फॉरेस्ट और वुड, ये मैं इसका एग्जाम्पल बता रही हूँ, फॉरेस्ट एंड वुड। तो फॉरेस्ट और वुड क्या है? बहुत से लोग जो है फॉरेस्ट और वुड को जो है इंटरचेंजेबली यूज कर लेते हैं, कर लिया जाता है इनको, या इंटरचेंजेबली यानी एक दूसरे की जगह पे, जहाँ पे फॉरेस्ट लिखना हो वहाँ पे वुड लिख दिया, जहाँ पे वुड लिखना हो वहाँ पे फॉरेस्ट लिख दिया। आपने काफ़ी इंग्लिश की अगर कोई नोवेल या प्लेज या शॉर्ट स्टोरीज वगैरह पढ़ी हो तो उसमें देखा होगा कि अक्सर जो है वुड वर्ड यूज होता है ना कि he was in the woods या she was chasing someone in the woods. तो अब देखते हैं कि ऑल्दो इनको जो है इंटरचेंजेबली यूज कर लिया जाता है फॉरेस्ट और वुड को, लेकिन दोनों का जो मीनिंग है वो एग्जैक्टली सेम नहीं होता है, यानी दोनों की मीनिंग में जो है वो स्लाइट डिफरेंस होता है। तो ये स्लाइट डिफरेंस क्या है ये मैं बता रही हूँ कि फॉरेस्ट जो है, फॉरेस्ट हम किसी ऐसी जगह को या ऐसे जंगल को कहेंगे जो कि एरिया में बड़ा हो वुड के कंपैरिजन में, राइट। यानी कि जो ज़्यादा बड़े एरिया में फैला हो। जंगल हमें पता है जंगल किसे कहते हैं, जहाँ पर बहुत सारे पेड़ पौधे झाड़ियाँ घास ये सब हो उसको हम जंगल कहते हैं ना। यानी कि किसी पैटर्न में ना लगे होकर के जिसे हम कहें कि बेतरतीब है ना, बहुत सारे पेड़ जंगल झाड़ियाँ ये सब लगी हैं, उनको हम फॉरेस्ट या जंगल कहते हैं। तो फॉरेस्ट क्या होता है, वुड के कंपैरिजन में ज़्यादा बड़े एरिया में फैला हुआ होता है। ये पहला डिफरेंस है। और दूसरा डिफरेंस क्या है फॉरेस्ट और वुड में, वो ये है कि जो फॉरेस्ट है वो वुड के कंपैरिजन में कैसा होता है, ज़्यादा डेंस होता है, यानी ज़्यादा घना होता है, यानी कि इसमें हमें जो है ज़्यादा पेड़ पौधे झाड़ियाँ ये सब देखने को मिलेगा, और वुड में जो है हमें स्कैटर्ड ट्रीज वगैरह देखने को मिलेंगे। तो ये इसमें जो है डिफरेंस है। ऑल्दो सिमिलर मीनिंग है, लेकिन फिर भी आपने देखा कि दोनों में हल्का सा फ़र्क है। फॉरेस्ट जो है ज़्यादा बड़े एरिया में है और ज़्यादा डेंस है, जबकि वुड जो है वो फॉरेस्ट के कंपैरिजन में छोटे एरिया में है और डेंस उतना डेंस नहीं है एज कंपेयर टू फॉरेस्ट। उसी तरह से हम दूसरा एग्जाम्पल देखें, जैसे कि वर्ड्स हैं मेक एंड कंस्ट्रक्ट। तो कंस्ट्रक्ट जो है, कंस्ट्रक्ट का मीनिंग अगर कोई हमसे पूछे या सिनोनिम हम बताएं तो हम कंस्ट्रक्ट का जो सिमिलर मीनिंग या सिनोनिम है वो हम मेक ही बोल देते हैं ना, कि दोनों का मीनिंग हम मानते हैं कि रफली क्या है, सेम है, मेक और कंस्ट्रक्ट का सिनोनिम। लेकिन अगर ऐसी बात होती तो फिर हम मेक की जगह पे कंस्ट्रक्ट और कंस्ट्रक्ट की जगह पे मेक यूज कर सकते होते, लेकिन ऐसा नहीं है। दोनों के मीनिंग में क्या है, स्लाइट डिफरेंस है। जैसे अगर हम बात कर रहे हो किसी बिल्डिंग की, राइट, अगर हम बोल रहे हो कि कोई बिल्डिंग बन रही है तो यहाँ पर हम बिल्डिंग के साथ क्या वर्ड यूज करेंगे, कंस्ट्रक्ट, राइट। हम बिल्डिंग को मेक नहीं बोलेंगे बल्कि कंस्ट्रक्ट बोलेंगे। उसी तरह से अगर वर्ड केक हो, है ना, हम केक बनाने की बात कर रहे हो तो यहाँ पर केक के साथ जो है हम कंस्ट्रक्ट नहीं बोलेंगे कि I am constructing a cake, instead हम क्या बोलेंगे, I am making a cake, right, या I made a cake अगर पास्ट टेंस में है कि मैंने केक बनाया, ठीक। तो मीनिंग जो है यानी कि दोनों का एग्जैक्टली सेम नहीं है या आइडेंटिकल नहीं है, ऑल्दो की मीनिंग जो है वो सिमिलर है, मोर और लेस सेम है, लेकिन एग्जैक्टली सेम नहीं है। यानी कि कंस्ट्रक्ट को हम as a substitute for make नहीं यूज कर सकते और मेक को कंस्ट्रक्ट के सब्सटीट्यूट के तौर पे यूज नहीं कर सकते। तो ये जो synonyms हैं, फिर इनका आ, मतलब ये किस लिए है, इनका क्या यूज है? तो synonyms जो हैं ये तब यूजफुल होते हैं जब अगर मान लीजिए हम कोई टेक्स्ट लिख रहे हों और हम अपनी राइटिंग में स्ट्रगल कर रहे हो, यानी कि हमें समझ ना आ रहा हो कि हम ये जो बात कहना चाह रहे हैं इसके लिए हम क्या वर्ड यूज़ करें या कौन सा वर्ड जो है वो ज़्यादा अप्रोप्रिएट रहेगा, ज़्यादा सुटेबल रहेगा, ऐसा हमें समझ में ना आ रहा हो। तो उस वक्त अगर हमारे पास सिनोनिम की लिस्ट है या अगर हम synonyms देखते हैं डिक्शनरी में या गूगल में, तो वो हमारे लिए क्या होता है, हेल्पफुल होता है राइट वर्ड ढूंढने में, है ना, कि हम क्या लिखें, किस तरह से अपनी बात को लिखें, क्या वर्ड जो है यहाँ पर ज़्यादा अप्रोप्रिएट या ज़्यादा सुटेबल या फिट रहेगा। लेकिन हर वर्ड जो है हमें उसकी स्पेसिफिक डेफिनेशन के हिसाब से ही उसे यूज़ करना चाहिए, चाहे अपने टेक्स्ट में हो या अपनी स्पीच में हो। यानी कि हमें खाली सिनोनिम ही नहीं देख लेना चाहिए, बल्कि हमें उसका स्पेसिफिक मीनिंग भी पता होना चाहिए, उसका स्पेसिफिक डेफिनेशन के हिसाब से भी हमें यूज़ करना चाहिए। जैसे कि इसी बात को समझाने के लिए मैं एक और एग्जाम्पल दे रही हूँ, वो है ऑल्टर और मेटामॉर्फोज।
ऑल्टर और मेटामॉर्फोज। अब मेटामॉर्फोज जो है, मेटामॉर्फोज का मीनिंग जो है वो ऑल्टर के मीनिंग के सिमिलर ही माना जाता है कि मेटामॉर्फोज और ऑल्टर जो है इनका मीनिंग सिमिलर सा है, एक जैसा है, लेकिन इनके मीनिंग में बहुत बड़ा फर्क है। आपको याद होगा आपने छोटी क्लासेस में सेकेंड थर्ड ग्रेड में अपने साइंस की बुक्स में पढ़ा होगा मेटामॉर्फोसिस, राइट। मैं लिख रही हूँ यहाँ पे मेटामॉर्फोसिस, राइट। तो मेटामॉर्फोसिस क्या होता है पहले आप बताने की कोशिश कीजिए। चले मैं बता देती हूँ आफ्टर अ पॉज कि मेटामॉर्फोसिस क्या होता है। मेटामॉर्फोसिस हमने पढ़ा था साइंस की बुक में कि ये एक बायोलॉजिकल प्रोसेस होता है ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन, जिसमें किसी एनिमल या इंसेक्ट का जो फिजिकल फॉर्म है या स्ट्रक्चर है वो पूरी तरह से चेंज हो जाता है over a period of time. तो ये क्या कहलाता है? मेटामॉर्फोसिस कहलाता है, जिसमें किसी जीव का, किसी इंसेक्ट का, एनिमल का जो फिजिकल अपीयरेंस है या स्ट्रक्चर है या फिजिकल फॉर्म है वो कंप्लीटली चेंज हो जाता है, वक्त के साथ बदल जाता है। जैसे आपने पढ़ा होगा बटरफ्लाई की लाइफ साइकिल, फ्रॉग की लाइफ साइकिल, और इसका डायग्राम भी बनाया होगा इवन, राइट। तो अगर हम बटरफ्लाई की लाइफ साइकिल देखें तो हम क्या देखते हैं, सबसे पहले क्या, एग, ठीक है। फिर एग किस में कन्वर्ट हुआ? एग जो है कन्वर्ट हुआ लार्वा में, L A R V A, okay. फिर लार्वा किस में बदला? प्यूपा में, पी यू पी ए। और प्यूपा के बाद क्या आ गया हमारा? बटरफ्लाई, ठीक है। तो ये थी लाइफ साइकिल ऑफ बटरफ्लाई। तो ये किसका एग्जाम्पल है? ये मेटामॉर्फोसिस का एग्जाम्पल है। यानी कि अगर हम एग को देखें, लार्वा को देखें या प्यूपा को देखें तो वो बटरफ्लाई से कैसा है? एंटायरली डिफरेंट है। यानी कि हम लार्वा या प्यूपा को देख के कह ही नहीं सकते कि ये जो है आगे चल के बटरफ्लाई बन जाएगा, क्योंकि बटरफ्लाई आपने देखा है कि कितनी कलरफुल और कितनी ब्यूटीफुल दिखती है, राइट। विंग्स भी होते हैं, जबकि लार्वा और प्यूपा के कोई विंग्स नहीं होते हैं। ये दिखने में हमें कैसा दिखता है? इंसेक्ट जैसा ही दिखता है, जैसे ग्रीन कलर का कोई क्रॉलिंग इंसेक्ट होता है। आपने अक्सर पेड़ों पेड़ पौधों में देखा होगा जो ग्रीन कलर के इंसेक्ट्स होते हैं, जो पत्तियों को कुतरते हैं और जो क्रॉल करते हैं। तो ये प्यूपा या लार्वा जो है हमें वैसा ही दिखाई देता है, इसके कोई विंग्स भी नहीं होते और जो बटरफ्लाई के जो एंटेना निकले होते हैं आगे दो एंटेना ऐसे, वो भी नहीं होते इनके, राइट। तो ये दिखने में कैसा होता है? काफ़ी डिफरेंट होता है, लेकिन वक्त के साथ धीरे धीरे ये लार्वा किसमें ट्रांसफॉर्म होता है? प्यूपा में, और प्यूपा किसमें बदल जाता है? बटरफ्लाई में। तो ये क्या था? मेटामॉर्फोसिस का एग्जाम्पल था। उसी तरह से अगर हम देखें, आपने फ्रॉग की भी लाइफ साइकिल पढ़ी होगी, तो फ्रॉग भी किसका एग्जाम्पल है? मेटामॉर्फोसिस का। फ्रॉग में क्या था? सबसे पहले एग, एग जो था वो किसमें ट्रांसफॉर्म हुआ? टैडपोल में।
टैडपोल जो है, टैडपोल कैसा है? लिम्बलेस, इसके यानी कि कोई भी लेग्स वगैरह नहीं है। फिर टैडपोल किसमें ट्रांसफॉर्म हुआ? टू लेग्स वाले टैडपोल में, ठीक है। अब इसके दो लेग्स आ गए, लेकिन हमें पता है फ्रॉग के कितने? फोर लेग्स, राइट। तो ये टू लेग्स जो है वो किसमें कन्वर्ट हुए? फोर लेग्स वाले टैडपोल में, फोर लेग्स वाले टैडपोल में। और फिर फाइनली जो है ये क्या बना? हमारा एडल्ट फ्रॉग बन गया। तो ये जितने भी एग्जाम्पल्स दोनों मैंने बताई किसके थे? मेटामॉर्फोसिस के एग्जाम्पल थे। यानी कि अगर हम टैडपोल को भी देखें तो उसको भी देख के वो फ्रॉग से काफ़ी डिफरेंट होता है अपीयरेंस में, यानी उसको भी देख के हम समझ नहीं सकते कि ये जो है ये फ्रॉग बन जाएगा कुछ टाइम बाद। तो ये था मेटामॉर्फोसिस। अब आइए आते हैं ऑल्टर पे। तो ऑल्टर क्या है? ऑल्टर जो है, ऑल्टर का मीनिंग होता है स्मॉल बट सिग्निफिकेंट चेंज, है ना। यानी कि सपोज करें, अगर मान लीजिए आप किसी टेलर के पास कोई ड्रेस लेके जाते हैं उसकी फिटिंग ठीक कराने के लिए, तो यहाँ पर हम क्या वर्ड यूज करेंगे, मेटामॉर्फोज या ऑल्टर? आप ही सोच के बताएँ। तो यहाँ पर जो है हम वर्ड ऑल्टर का यूज करेंगे, ना कि मेटामॉर्फोज का, ठीक है। जबकि मीनिंग में हम कह रहे हैं कि मेटामॉर्फोज का मीनिंग भी जो है वो सिमिलर होता है ऑल्टर के मीनिंग के, लेकिन फिर भी यहाँ पर हम ये नहीं बोलेंगे कि हम टेलर के पास ड्रेस जो है मेटामॉर्फोज कराने जा रहे हैं, क्योंकि दोनों के मीनिंग में फर्क है। मैंने आपको बताया कि मेटामॉर्फोज या मेटामॉर्फोसिस क्या है, ये एक बायोलॉजिकल चेंज है, यानी कि कोई इंसान नहीं बदल रहा है प्यूपा या लार्वा को बटरफ्लाई में, बल्कि नेचर है ना। ये चेंज किसकी वजह से हो रहा है? नेचर या कुदरती चेंज है, बायोलॉजिकल चेंज है। और जबकि मेटामॉ ये जो ऑल्टर जो है इसमें जो है चेंज यानी कि किसी इंसान द्वारा किया गया कोई चेंज, राइट। और ऑल्टर का जो मीनिंग होता है वो किसी गारमेंट को फिर से सिलना भी होता है, आ, है ना, उसको बेटर फिट, बेटर फिटिंग के लिए गारमेंट को सिलना भी होता है ऑल्टर का मीनिंग। तो यहाँ पर अगर यानी कि हम किसी टेलर के पास अगर किसी ड्रेस को फिटिंग ठीक कराने के लिए लेके जा रहे हैं तो हम यहाँ पर मेटामॉर्फोसिस वर्ड का यूज ना करके, आई मीन मेटामॉर्फोज वर्ड का यूज ना करके किसका यूज करेंगे? मेटामॉर्फोसिस जो है ये तो नाउन हो गया और मेटामॉर्फोज जो है वो क्या हो गया? वर्ब हो गया। दोनों में ये डिफरेंस है, याद रखिएगा। तो हम ये नहीं कहेंगे कि हम मेटामॉर्फोज कराने लेके जा रहे हैं, इंस्टेड हम क्या बोलेंगे, हम ऑल्टर कराने लेके जा रहे हैं। तो हमने देखा कि ये जो synonyms होते हैं इनका मीनिंग जो है वो यानी कि एग्जैक्टली सेम नहीं होता है या आइडेंटिकल मीनिंग नहीं होता। यानी कि अगर हम चाहें कि मेटामॉर्फोस की जगह पे हम ऑल्टर यूज कर लें या ऑल्टर की जगह पे मेटामॉर्फोज यूज कर लें तो हम वैसा नहीं कर सकते। तो क्या है कि हमें लिखते वक्त या बोलते वक्त हमें यानी कि synonym का यूज करते वक्त हमें जो है इस बात का भी ध्यान देना होता है कि वर्ड को हम किस कॉन्टेक्स्ट में यूज करना चाह रहे हैं, राइट? तो जिस कॉन्टेक्स्ट में वर्ड है उसी हिसाब से जो है हम उसका synonym सेलेक्ट करते हैं कि इसकी जगह पर हम ये लिख सकते हैं। अगर हम कॉन्टेक्स्ट नहीं देखेंगे, इसको इग्नोर कर देंगे कि किस कॉन्टेक्स्ट में यूज हो रहा है, और ऐसे ही हम आंख बंद करके हमने डिक्शनरी में देखा कि ठीक है भाई इसका synonym ये भी है और हमने वो लिख दिया, तो वो जो है हमारा सेंटेंस क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, उसका मीनिंग जो है वो क्लियर नहीं हो पाएगा। तो synonym का यूज करते वक्त हमें इस बात का भी, कॉन्टेक्स्ट का भी जो है वो ध्यान रखना चाहिए। आज का ये जो वीडियो है मैं इतना ही रखती हूँ। नेक्स्ट वीडियो में मैं इसके आगे एक्सप्लेन करूंगी एफिक्सेशन। और, um, वीडियो ऑलरेडी 13 मिनट्स का हो चुका है और मैंने, मैं चाहती हूँ कि अब मैं जो अपने वीडियोस हूँ वो 12 मिनट्स या 13 मिनट्स से ज़्यादा लंबे ना बनाऊँ, जैसे कि पिछले कुछ वीडियोस मेरे 20, 23 मिनट्स के या इवन 24 मिनट्स के भी हो गए हैं। तो मैं नहीं चाहती हूँ कि अब मैं उतने लेंदी वीडियोस बनाऊँ, तो इसलिए मैं जो हूँ इसको यहीं तक रखती हूँ और अब से मैं वीडियोस में जो है कोई एक टॉपिक या एक, अ, चीज़ को ही डिस्कस किया करूँगी instead of discussing 2-3 topics. तो आज का वीडियो इतना ही। Thanks for watching.